दोस्तों, इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में कई फिल्में ऐसी होती है जिनसे एक्टर्स और डायरेक्टर्स में ऐसी बॉन्डिंग बन जाती है कि आगे फिर वे कई फिल्मों में एक साथ काम करते हैं। लेकिन दोस्तों, कुछ फिल्में ऐसी होती है जिनसे एक्टर्स और डायरेक्टर्स के बीच रिलेशन काफ़ी बिगड़ जाते हैं। और दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं ऐसी एक फिल्म की जिससे actor cum director Vijay Anand और Director raj khosla के रिलेशन इतने बिगड़ गए कि दोनों ने फिर कभी एक दूसरे का सामना नहीं किया। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Bollywood Unboxing में। दोस्तों, Director raj khosla अक्सर अपनी डाकुओं पर आधारित फिल्में बनाने के लिए जाने जाते हैं, जैसे मेरा गांव मेरा देश, मेरा साया, कच्चे धागे और माटी मांगे खून। अभिनेता देव आनंद के बैनर नवकेतन के वे पुराने मित्रों में से एक थे। यहाँ तक कि जब देव आनंद द्वारा प्रोड्यूस फिल्म गाइड का डायरेक्शन करने के लिए vijay anannd ने मना कर दिया था, तब भी सबसे पहले फिल्म के डायरेक्शन के लिए raj khosla का ही नाम रखा गया था। हालांकि बाद में फिर फिल्म गाइड का डायरेक्शन vijay anannd ने ही किया और बहुत ही बेहतरीन किया। देव आनंद की भी शुरुआती कई फिल्मों जैसे सीआईडी, काला पानी, बम्बई का बाबू और शरीफ बदमाश का डायरेक्शन भी raj khosla कर चुके थे। और आज हम बात करने वाले हैं Director raj khosla की एक फिल्म के बारे में जिसका नाम है Main tulsi tere aangan ki। दोस्तों, फिल्म Main tulsi tere aangan ki साल 1978 के अगस्त महीने की 4 तारीख को रिलीज़ हुई थी। दरअसल यह फिल्म मराठी राइटर चंद्रकांत काकोदकर के मराठी नॉवल आशी तुझी प्रीत पर आधारित थी और इस फिल्म का डायरेक्शन और प्रोडक्शन दोनों ही raj khosla देख रहे थे। और फिल्म के डायरेक्शन में raj khosla का साथ दे रहे थे पुनीत इस्सर के पिता सुदेश इस्सर। फिल्म के मुख्य और सहायक कलाकार थे vijay anannd, Asha Parekh, Nutan, vinod khanna, देव मुखर्जी, नीता मेहता, जगदीश राज, चंद्रशेखर दुबे, असित सेन, भगवान, गोगा कपूर और हीना कौसर। हालांकि फिल्म की स्टोरी तो बेस्ड थी मराठी नॉवेल के ऊपर, लेकिन कहानीकार रहे थे फिल्म के सूरज समीन, राज भारती और जी आर कामत। और फिल्म के डायलॉग लिखे थे डॉक्टर राही मासूम रजा ने। फिल्म के कहानीकार सूरज समीन की इस साल एक और फिल्म रिलीज हुई थी और उस फिल्म का नाम था देश परदेश, जिसमें देव आनंद दिखाई दिए थे। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं फिल्म की स्टार कास्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम के बारे में। फिल्म के लीड कलाकार रहे थे अभिनेता vijay anannd।
ठाकुर कहती हो और इतना भी नहीं जानती कि ठाकुर मोल तोल नहीं करते। अगर तुम लोग मेरे घर के आसपास भी नजर आए तो मैं गोली मार दूंगा। निकल जाओ यहां से।
दरअसल vijay anannd से इस फिल्म के लिए raj khosla ने तब संपर्क किया था जब वे ओशो रजनीश के पुणे आश्रम में रह रहे थे। vijay anannd ने हालांकि हिचकिचाते हुए भी लेकिन फिल्म करने से हाँ कर दिया। raj khosla ने vijay anannd के साथ पूरी फिल्म बनाई, शूट की, लेकिन उसे एडिट नहीं किया। फिल्म जैसी शूट की गई थी वैसी की वैसी रिलीज के लिए तैयार कर दी। raj khosla ने vijay anannd को फाइनल प्रोडक्ट भी नहीं दिखाया कि फिल्म कैसी बनी है, जबकि vijay anannd भी एक मास्टर Director थे। यहाँ तक कि raj khosla ने 20 साल पुरानी दोस्ती होते हुए भी vijay anannd को फिल्म के ट्रायल शो में भी इनवाइट नहीं किया।
इसके पीछे की वजह केवल raj khosla ही जानते थे। दोस्तों, बात यहीं तक नहीं रुकी। फिल्म Main tulsi tere aangan ki के बॉम्बे टेरिटरी के डिस्ट्रीब्यूटर थे vinod khanna, और vinod khanna को raj khosla ने सख्त इंस्ट्रक्शन दे रखे थे कि फिल्म के किसी भी पोस्टर में vijay anannd दिखाई नहीं देने चाहिए। vinod khanna और raj khosla की जान पहचान भी काफ़ी पुरानी रही थी, सो vinod khanna मन मारकर कुछ भी ना कर सके और आखिरकार vijay anannd को बॉम्बे टेरिटरी के हर पोस्टर से बाहर कर दिया गया। vijay anannd असमंजस्य में थे कि आखिर raj khosla चाहते क्या हैं। फिर भी vijay anannd ने इन बातों के लिए कभी raj khosla का सामना नहीं किया और फिर से लग गए राजपूत, राम बलराम और 1 2 3 4 जैसी फिल्में बनाने में। और बाद में इन्हीं फिल्मों में बिजी होने के कारण ही vijay anannd ने यश जौहर की फिल्म दोस्ताना छोड़ दी, जो बाद में जाकर raj khosla को मिली। दोस्तों, raj khosla और vinod khanna का ऐसा जिगराना रहा था कि vinod khanna उनकी फिल्म में भले ही गेस्ट अपीयरेंस में दिखे, लेकिन दिखाई जरूर देते थे। फिल्म मेरा गांव मेरा देश और कच्चे धागे में तो vinod khanna ने डाकू बनकर अपनी एक्टिंग के जलवे बिखेरे थे, लेकिन वे राजेश खन्ना और शशि कपूर स्टारर फिल्म प्रेम कहानी में भी एक छोटी सी भूमिका में दिखाई दिए थे, जो कि raj khosla की ही फिल्म थी। इस फिल्म प्रेम कहानी में भी vinod khanna की एंट्री की एक अलग ही कहानी है। जब vinod khanna को पता चला कि फिल्म प्रेम कहानी के निर्देशक raj khosla ही हैं, तो vinod khanna जा पहुंचे raj khosla के पास कि उनकी फिल्म में वे छोटा सा ही सही रोल जरूर करेंगे। raj khosla ने उन्हें बताया कि फिल्म की पूरी कास्टिंग हो चुकी है और एक छोटा सा ट्रक ड्राइवर रहीम का रोल था, वह भी वे फिरोज खान को दे चुके हैं। vinod khanna पहुंच गए फिरोज खान के पास कि वे raj khosla की फिल्म में वह छोटा सा रोल उन्हें दे दें। फिरोज खान भी यारों के यार थे, सो वह रोल उन्होंने vinod khanna को दे दिया। दरअसल दोस्तों, vinod khanna को raj khosla के साथ काम करना काफ़ी अच्छा लगता था। raj khosla की बाद वाली फिल्म दोस्ताना में भी शत्रुघ्न सिन्हा से पहले vinod khanna ही उस रोल में थे, लेकिन तब तक vinod khanna रिटायर होकर ओशो रजनीश के आश्रम में जाने का फैसला कर चुके थे। हालांकि फिल्म Main tulsi tere aangan ki की स्टार का सिलेक्शन के समय raj khosla ने vinod khanna को साफ-साफ बता दिया था कि उनका रोल छोटा है और उनकी एंट्री इंटरवल के बाद होती है और साथ ही साथ यह एक महिला प्रधान फिल्म है। vinod khanna को raj khosla के साथ काम करना बहुत पसंद था, इसलिए उन्होंने छोटे रोल के लिए भी हाँ कर दिया। भले ही vinod khanna इस फिल्म में इंटरवल के बाद आते हैं, लेकिन जब आते हैं तो उसके बाद फिल्म में विनोद ही विनोद दिखाई देते हैं। दोस्तों, यह फिल्म लंबे समय के बाद अभिनेत्रियों आशा पारेख और नूतन की कमबैक फिल्म रही थी। फिल्म में vijay anannd की दो पत्नियां होती है। पहली आशा पारेख जो कि एक नाचने वाली होती है जिसका नाम तुलसी होता है, और दूसरी होती है नूतन जो कि एक राजघराने से ताल्लुक़ रखती है। फिल्म की मेकिंग के समय मीडिया में ऐसी कई कहानियां चल रही थी कि नूतन फिल्म के टाइटल से खुश नहीं है, क्योंकि फिल्म का नाम फिल्म में आशा पारेख के कैरेक्टर पर आधारित था। लेकिन अभिनेत्री नूतन से जब भी पूछा गया तो उन्होंने यही कहा कि उन्हें मालूम है कि यह एक मराठी नॉवल पर आधारित फिल्म है और उनके रोल के लिए उन्हें तभी से पता था जब उन्होंने फिल्म साइन की थी। दोस्तों, फिल्म Main tulsi tere aangan ki अपने समय की और उस साल की एक बहुत ही आश्चर्यजनक और बड़ी हिट फिल्म साबित हुई थी और कमाई के मामले में यह फिल्म साल 1978 में पाँचवें नंबर पर रही थी।
फिल्म की शूटिंग लोकेशन की बात करें तो मैक्सिमम शूटिंग इस फिल्म की उदयपुर व उसके आसपास के एरिया में की गई थी। उदयपुर के होटल शिकारबाड़ी में फिल्म का गाना ये खिड़की जो बंद रहती है फिल्माया गया था और फिल्म में उस समय की एक नामी कंपनी डीपीस के प्रोडक्ट जैसे कि डीपीस जैम और डीपीस सॉस को भी दिखाया गया था, जिस फैक्ट्री में Vinod खन्ना जनरल मैनेजर होते हैं। दोस्तों, बात करें फिल्म फेयर पुरस्कारों की तो फिल्म Main Tulsi Tere Aangan Ki को नौ नॉमिनेशन मिले थे और फिल्म फेयर पुरस्कारों में इस फिल्म ने मुकद्दर का सिकंदर को बड़ी टक्कर दी थी। जहां फिल्म के लिए अभिनेत्री नूतन को फिल्म फेयर का बेस्ट एक्ट्रेस और बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस दोनों ही पुरस्कारों के लिए नॉमिनेशन मिला था, तो सह अभिनेत्री आशा पारेख को केवल बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का ही नॉमिनेशन मिल पाया था। अभिनेत्री नूतन ने इस फिल्म के लिए बेस्ट एक्ट्रेस का फिल्म फेयर पुरस्कार जीता था। इस अवार्ड से नूतन भारतीय सिनेमा के इतिहास में पांच बार बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड जीतने वाली पहली एक्ट्रेस बन गई थी। नूतन ने यहाँ मीना कुमारी का रिकॉर्ड तोड़ा था, जो कि चार बार फिल्म फेयर पुरस्कार जीत चुकी थी। इसके ठीक बत्तीस साल बाद पचपनवें फिल्म फेयर पुरस्कार में नूतन की बहन तनुजा की बेटी काजोल ने पांचवीं बार फिल्म my name is Khan से फिल्म फेयर का बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड जीतकर उनकी बराबरी की थी। हालांकि फिल्म Main Tulsi Tere Aangan Ki के लिए नूतन और आशा पारेख दोनों को बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का नॉमिनेशन मिला था, लेकिन ये अवार्ड रीना राय को मिला फिल्म अपनापन के लिए। लेकिन रीना रॉय ने यह कहते हुए उस अवार्ड को अस्वीकार कर दिया था कि वे फिल्म अपनापन की लीड एक्ट्रेस थी, इसलिए वे ये अवार्ड नहीं एक्सेप्ट करेंगी। दोस्तों, इन पुरस्कारों के अलावा फिल्म Main Tulsi Tere Aangan Ki के लिए बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला था raj khosla को और बेस्ट डायलॉग का अवार्ड मिला था डॉक्टर राही मासूम रजा को। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ-साथ हमारे चैनल Bollywood Unboxing को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।